दोस्तों, कभी किसी ने आपसे कोई एहसान मांगा है और आपने बिना दो बार सोचे उसको हाँ किया है? क्या आपने मना कर दिया? क्या ऐसा हुआ कि जब आपने हाँ कर दिया तो बाद में आप बहुत पछताए कि आपने क्यों हाँ किया, और अगर आपने मना किया तो बाद में आपको खेद हुआ कि आपको मना नहीं करना चाहिए था? नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रिम्पी, deep knowledge में आपका स्वागत है। तो आइए शुरू करते हैं। अगर आप इन सारे सवालों के जवाब, इसके पीछे की साइंस जानना चाहते हैं तो आज का वीडियो आपके लिए है। दोस्तों, जब मैंने अपना मैथमेटिक्स निकाला कि कितनी बार मैंने लोगों को हाँ किया या मना किया, तो मैंने पाया कि जनरली मेरी पहली टेंडेंसी आती है हाँ करने की। अगर किसी ने मुझसे छोटा सा फेवर मांगा, क्या आप हमारे लिए ये कर देंगे या वो कर देंगे, तो ज़्यादातर मैंने अपना देखा कि मैंने हाँ कर दी चीज़ों के लिए। उसके बाद क्या हुआ, जब आपने बाद में देखा कि आपको उस चीज़ के लिए कितना टाइम लग रहा है, तो जितना टाइम आपने सोचा था उससे ज़्यादा टाइम आपको और ज़्यादा एनर्जी आपको स्पेंड करनी पड़ती है उस काम के लिए। तो सामने वाले पे तो आपने एहसान कर दिया, लेकिन इस पूरे प्रोसेस में आपका खुद का कितना टाइम वेस्ट होता है ये बाद में आप रियलाइज़ करते हैं। अगर देखें दोस्तों, ये तो दूसरों को खुश करने की बीमारी, डिजीज़ टू प्लीज़, ये आई कहाँ से? 1950s में साइंटिस्ट ने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए जिसमें उन्होंने देखा कि इवन चिंपैंजी जो होते हैं वो भी अपना मीट एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं। इसी तरीके से मंकीज़ की एक और प्रजाति है, बबून्स बोलते हैं जिनको, वो भी एक दूसरे के हेल्प करते हैं, एक दूसरे के फर में से कीड़े निकालते हैं बैठ के। अब ये छोटी चीज़ें नहीं हैं। जब इनको साइंटिस्ट ने स्टडी किया तो उन्होंने देखा कि अगर सेम फैमिली के चिंपैंजी हैं तब तो समझ में आता है कि वो एक तरह से जीन पूल को बचा रहे हैं, भाई हमारी फैमिली बची रहे इसीलिए वो लोग एक दूसरे के साथ मीट शेयर करते हैं, चाहे इस प्रोसेस में उनको खुद को क्यों ना नुकसान हो रहा हो, मरने का खतरा हो, तब भी वो लोग ये रिस्क उठाते हैं। तो कहीं ना कहीं ये समझ में आता है कि वो अपनी प्रजाति को या अपनी फैमिली को आगे बढ़ा रहे हैं। लेकिन वो वाले चिंपैंजी और वो बबून्स जो एक फैमिली के नहीं थे, वो क्यों एक दूसरे के लिए ऐसा करते हैं? तो इन सारे सवालों का जवाब निकल के आया एक गेम थ्योरी से। जी हाँ, एक अमेरिकन पॉलिटिकल साइंटिस्ट हैं रॉबर्ट एक्सेलरॉड, उन्होंने कंप्यूटर प्रोग्राम्स के एक्सपेरिमेंट किए। क्या किया उन्होंने? कंप्यूटर प्रोग्राम्स को एक दूसरे से भिड़वाया, उनके टूर्नामेंट कंडक्ट किए। तो एक प्रोग्राम दूसरे प्रोग्राम के साथ लड़ाई कर रहा है। इसके अंदर एक स्ट्रैटेजी थी जो निकल के आई बहुत क्लियर तरीके से, विनिंग स्ट्रैटेजी। और वो स्ट्रैटेजी थी या वो पॉलिसी थी, वो थी टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा। जी हाँ, जैसे एक कंप्यूटर प्रोग्राम दूसरे के साथ कॉपरेट करता है तो सामने वाला भी कॉपरेट करेगा। अगर आपका कंप्यूटर प्रोग्राम ऑपोजिट वाला कॉपरेट नहीं कर रहा है तो आप भी मत करिए। अगर वो फिर से आपकी हेल्प करने चाहता है तो आप फिर से हेल्प करिए।
इसमें कंप्यूटर प्रोग्राम्स ने बहुत सारी चीज़ें अपनाई। कई बार उन्होंने एक दूसरे के साथ कॉपरेट किया, कई बार ईगोस्टिकली बिहेव किया घमंड के साथ, कई बार उन्होंने सामने वाले को रास्ता दे दिया। तो इन सारे एक्सपेरिमेंट्स में जो टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा की जो स्ट्रैटेजी थी वो बहुत क्लियर कट विनर की तरह निकल के आई। और यही होता है एनिमल्स की दुनिया में भी। मतलब इसको बोला जाता है साइंस में रेसिप्रोकल एल्ट्रुइज्म। एल्ट्रुइज्म का मतलब जब आप दूसरों के लिए कुछ अच्छा करते हैं, या फिर रेसिप्रोसिटी मतलब जैसा सामने वाले ने आपके साथ किया आपने भी उसके साथ वैसा ही व्यवहार किया। जो रेसिप्रोसिटी थी या जैसे को तैसा, टिट फॉर टैट जिसको हम बोल सकते हैं, जब इसको देखा गया तो चिंपैंजीज में देखा गया कि वो इसलिए अपना मीट दूसरे चिंपैंजी के साथ शेयर करते हैं जिससे कि अगर अगली बार वो शिकार पे गए, उनको मीट नहीं मिला, तो उनका जो फ्रेंड है जिसके साथ उन्होंने पहले मीट शेयर किया था वो उसको अपना मीट दे देगा। ये स्पेशली उन्हीं एनिमल्स में देखा गया जिनकी थोड़ी सी लॉन्ग टर्म मेमोरी थी, जिनकी याददाश्त थोड़ी लंबी रहती थी। काफ़ी सारे प्राइमेट्स या काफ़ी सारे मंकीज़ तो ख़त्म हो गए जीन पूल से जो इस तरह से बिहेव नहीं करते थे। दोस्तों देखा जाए तो ह्यूमन बीइंग्स के लिए भी, हम लोगों के लिए, इंसानों के लिए बोला जाता है कि हम लोग भी प्राइमेट्स या चिंपैंजीज या उनसे एवॉल्व होके डेवलप होके आए हैं। तो ये जो हमारी एक दूसरे के साथ कॉपरेट करने की या जो रेसिप्रोसिटी की जो भावना है वो हमारे अंदर एवोल्यूशन से एक तरह से भर दी गई है। और ये इसलिए हुआ जिससे कि हमारा जीन पूल जो है वो आगे बढ़ता रहे, हमारी जो स्पीशीज़ है वो आगे चलती रहे। हम लोग अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में देखें तो ये जो टिट फॉर टैट, जैसे को तैसा वाली स्ट्रैटेजी है, ये हमको डेली लाइफ में देखने को मिलती है, जहाँ पे पूरी दुनिया की इकोनॉमी, ग्लोबल इकोनॉमी चलती है। हम रोज़ हज़ारों लोगों की मदद करते हैं जो पता नहीं कहाँ कॉन्टिनेंट पे बैठे हैं, जिनसे हमारा कोई लेना देना नहीं है, लेकिन उसके बावजूद कहीं ना कहीं एक अंडरस्टैंडिंग है, आप दूसरे की हेल्प करेंगे और दूसरा आपकी हेल्प करेगा। लेकिन इन सारी चीज़ों के बावजूद आपको ये याद रखना होगा कि ये जो रेसिप्रोसिटी है इसके अपने खुद के बहुत सारे खतरे होते हैं। कोई व्यक्ति आपके लिए कुछ भी अच्छा करता है तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा महसूस होता है कि अब आपकी ड्यूटी बन गई है कि आपको सामने वाले का एहसान चुकाना पड़ेगा। आप मैनिपुलेबल हो जाते हैं, सामने वाला आपका फ़ायदा उठा सकता है, वो आपसे कोई भी फेवर मांग सकता है और कहीं ना कहीं अगर आपने उससे पहले कोई फेवर लिया है तो आपको एक ज़िम्मेदारी का एहसास होता है कि अब आपको भी उसको ये एहसान वापस करना पड़ेगा। तो दोस्तों जब भी ये टिट फॉर टैट स्ट्रैटेजी होती है तो ये शुरुआत में एक स्पॉन्टेनियस या जो ऑटोमेटिक येस होता है हमारे अंदर, उससे शुरू होती है। हम तुरंत में सोचते नहीं हैं, पहले मुंह से येस निकलता है, बाद में हमारे दिमाग में 10 रीजंस आते हैं, हम उसको रैशनलाइज करने की कोशिश करते हैं कि चलो ठीक है, अब बोल दिया है तो अब कर देते हैं, कोई बात नहीं, कल को हमारा काम पड़ेगा तो वो भी हेल्प करेगा। लेकिन हम ये भूल जाते हैं कि चाहे आर्ग्यूमेंट्स कितनी भी हो, टाइम हमारे पास लिमिटेड ही होता है और बहुत बार तो ये स्पॉन्टेनियस जो येस है ये हमको परेशानी में डालता है। दोस्तों, अब आप जान गए हैं कि ये जो ऑटोमेटिक येस कहने की टेंडेंसी है हम सबके अंदर, ये बहुत गहरे से बायोलॉजी से बैठी हुई है, मतलब एवोल्यूशन से नेचर ने हमारे अंदर ये येस कहने की टेंडेंसी जो है वो इवॉल्व कर रखी है। तो अब क्या करें? आपके लिए हम एक छोटी सी टेक्निक, एक सिंपल सी टैक्टिक बताते हैं, 5 सेकेंड नो। जी हाँ, प्रैक्टिस करिए इसको। जब भी आपसे कोई रिक्वेस्ट कहता है तो 5 सेकंड पहले सोचिए, प्रोज एंड कॉन्स मन में देखिए और उसके बाद मना कर दीजिए। 90% ऑफ the time आप जब मना करते हैं तो कोई ऐसी चीज़ नहीं होती है जिससे कि बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा आपकी लाइफ में। धीरे धीरे लोग आपकी कंसिस्टेंसी को देख के समझ जाएंगे कि अनटिल अनलेस बहुत ही अर्जेंट कोई चीज़ है तभी वो आपसे कुछ भी बोलेंगे, अदरवाइज़ वो आपका टाइम जो है वो वेस्ट करने से बचेंगे। तो ये 5 सेकेंड नो स्ट्रैटेजी है, इसको आप प्रैक्टिस में ला सकते हैं। एक पुराने रोमन फिलोसोफर थे सेनेका, उन्होंने बोला था कोई व्यक्ति जब आपको अपनी तरफ खींचता है तो वो आपको आपसे दूर कर देता है। तो आपका टाइम जो आप दूसरे व्यक्ति को देते हैं वो आप अपनी लाइफ से ख़त्म कर देते हैं। तो एक ये छोटी सी टैक्टिक 5 सेकेंड नो, इसको प्रैक्टिस करके देखिए और ये जो ऑटोमेटिक एकदम से तुरंत हाँ कहने की टेंडेंसी है, आप देखेंगे ये आपके लिए कम परेशानी बनेगी। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा दोस्तों, हमको अपने कमेंट्स में ज़रूर लिखकर बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए प्लीज़, हमारे वीडियो को लाइक करिए और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स हमको ज़रूर दीजिएगा। Thank you so much.